मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग। फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ की प्रसिद्ध नज़्म के इस एपिसोड में मैं Raman Shandilya आप सभी काव्य प्रेमी मित्रों का हार्दिक अभिवादन करता हूँ। काव्य की बहुत ही पसंद की जाने वाली विधा नज़्म, जो हमें हमारी पिछली पीढ़ियों से विरासत में मिली, कि काव्य प्रस्तुति अपनी खूबसूरत और जादुई आवाज़ में काव्य पाठ के साझे पटल श्रेष्ठ कवि श्रेष्ठ कविता पर लेकर आ रही हैं मोनिका टुंडवाल। मोनिका टुंडवाल हिंदी, उर्दू और पंजाबी के काव्य पाठ से हम सबका मन तो मोह ही रही है, साथ ही आप अपनी प्रतिभा और योग्यता के दम पर ओटीटी फॉर्मेट पर जल्द ही रिलीज होने वाली बच्चों की फिल्म धुम लक लक में बतौर इलस्ट्रेशन आर्टिस्ट भी काम कर रही हैं। तो आइए आज की काव्य प्रस्तुति के लिए हम स्वागत करें मोनिका टुंडवाल का।
श्रेष्ठ कवि, श्रेष्ठ कविता, काव्य पाठ का साझा पटल से जुड़ने वाले तमाम दर्शकों को मोनिका टुंडवाल का प्यार भरा नमस्कार। आज मैं फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ की एक बहुत खूबसूरत और दिल को छू जाने वाली नज़्म, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग, पढ़ने वाली हूँ। और मुझे उम्मीद है कि आप इस नज़्म को मोहब्बत के साथ सुनेंगे और इस नज़्म की गहराइयों तक उतरेंगे भी। तो मैं पढ़ती हूँ ये नज़्म, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग। मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग। मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग। मैंने समझा था तू है तो दरख्शां है हयात। तेरा गम है तो गमे दहर का झगड़ा क्या है। तेरी सूरत से है आलम में बहारों को सबात, तेरी आँखों के सिवा दुनिया में रखा क्या है। तू जो मिल जाए तो तकदीर नगूं हो जाए। तू जो मिल जाए तो तकदीर नगूं हो जाए। यूँ न था, मैंने फ़कत चाहा था यूँ हो जाए। और भी दुख हैं ज़माने में मोहब्बत के सिवा, राहतें और भी हैं वसल की राहत के सिवा। अनगिनत सदियों के तारीक बहीमाना तलस्म, रेशमों अतलसो कमखाब में बुनवाए हुए, जा बजा बिकते हुए कूचाओ बाज़ार में जिस्म, खाक में लुथड़े हुए, खून में नहलाए हुए।
जिस्म निकले हुए अमराज के तन्नूरों से, पीप बहती हुई गलते हुए नासूरों से। लौट जाती है उधर को भी नज़र, क्या कीजिए? अब भी दिलकश है तेरा हुस्न, मगर क्या कीजिए? और भी दुख हैं ज़माने में मोहब्बत के सिवा, राहतें और भी हैं वसल की राहत के सिवा। मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग।
दिल ना उम्मीद नहीं नाकाम ही तो है, दिल ना उम्मीद नहीं नाकाम ही तो है, लंबी है गम की शाम मगर शाम ही तो है। गालिब और नई पीढ़ी के शायरों के बीच एक पुल का काम करने वाले फैज़ वर्ष 1911 में अविभाजित भारत के पंजाब प्रांत में जन्मे। उनके जीवन का चित्रपटल किसी दायरे की गिरफ्त में नहीं रहा। वो अंग्रेजी हुकूमत में फौजी अफसर रहे, लेकिन क्रांतिकारी विचारों वाले इस शायर को पाकिस्तानी सरकार ने देशद्रोह के आरोप में कई वर्षों तक कैद में रखा। शायरों के सरताज, साम्यवादी विचारधारा और आज़ादी के दीवाने फैज़ ने जेल में रहकर भी निर्भीकता से लिखा, बोल के लब आज़ाद हैं तेरे, बोल के लब आज़ाद हैं तेरे, जुबां अब तक तेरी है। वो मज़दूरों के पीप बहते नासूरों के प्रति फिक्रमंद भी हैं और लिखते हैं, दिलकश है तेरा हुस्न मगर क्या कीजिए, दिलकश है तेरा हुस्न मगर क्या कीजिए, और भी गम है ज़माने में मोहब्बत के सिवा। संघर्ष और क्रांति का उद्घोष करने वाले फैज़ ने ख्वाब एवं सच्चाई को अपनी कलम से गूंथ दिया। रोमानियत के रेशमी धागों से बेहतरीन टेपेस्ट्री रचने वाले इस शायर को यदि वसल की राहत चाहिए तो उसे कूचाए बाजार में जिस्म बेचने वाली बेजुबान औरतों की आज़ादी भी चाहिए। नोबेल पीस प्राइज़ के लिए नामित फैज़ की एक एक नज़्म हीरा है, मोती है, जिन्हें उन्होंने अपनी महत्वपूर्ण पुस्तकों सुबह आज़ादी, नक्शाए फरियादी, दस्ते सबात और जिंदान नामा आदि में संकलित किया। बहिष्कृत और तिरस्कृत बेजुबानों की जुबां या वॉइस ऑफ द वॉइसलेस माने जाने वाले इस वैश्विक शायर को रूस के सबसे बड़े अवार्ड लेनिन पीस प्राइज और बाद में पाकिस्तान के सर्वोच्च सिविलियन अवार्ड निशान इम्तियाज़ से नवाजा गया। वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में अपनी अंतिम सांस तक रोमानियत और इंसानियत के मिश्रण को कुछ इश्क किया, कुछ काम किया, कुछ इश्क किया, कुछ काम किया कहकर बयां करने वाले इस शायर को हमारा नमन। नमस्कार।